Chandrashekar Azad, आपने अभी सुना बीजेपी के प्रवक्ता क्या कह रहे हैं कि ये अब एक शाहीन बाग टाइप कंस्पिरेसी यहां रची जा रही है और उसमें ही सारे लोग जुड़े हैं, एक तरह से आपको भी उसमें जोड़ दिया गया, आपके खिलाफ भी केसेस हैं। आप क्या कहेंगे?
देखिए, न्याय मांगने के लिए जाएंगे, न्याय की बात करेंगे तो कुछ ना कुछ तो झेलना पड़ेगा ही।
हम्म। हम्म।
और ये तो पहले से हुआ है, जिस जिस बात से जोड़ रहे हैं सीएए, एनपीआर, एनआरसी, तो उसमें भी जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि प्रोटेस्ट करना उनका राइट है।
हम्म। जी।
तो प्रोटेस्ट करना कब से जो है अपराध होने लगा, ये बड़ा सोचने का विषय है। और ये जो वेबसाइट की बात चल रही है, ये वेबसाइट किसने बनाई, क्या पता है मुख्यमंत्री जी ने बनवाई हो, जानकारी थोड़ा ही है।
हम्म। हम्म।
लोग तो न्याय के लिए जा रहे थे लेकिन ये वेबसाइट किसने बनाई, जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया वो कहां से आए थे, क्यों आए थे, उनकी क्या पहचान है, उनका बैकग्राउंड क्या है, क्या पहले उन्होंने कोई अपराध किया है नहीं किया है, ये सब सोचने का विषय है।
जी। नहीं, लेकिन जी। बट Chandrashekhar Azad, ठीक है, लेकिन जो जो इन्होंने कहा है कि उन्होंने जो जो विक्टिम थी उनको रातों रात इस वजह से जला दिया क्योंकि उनका कहना है कि आप Bhim Army आकर वहां बहुत ज्यादा वायलेंस फैलाने की एक साजिश रच रहे थे, ये उनका कहना है।
जी। देखिए, मैं बिल्कुल साफ शब्दों में कहना चाहता हूं कि जिस दिन सफदरजंग में पीड़िता की डेथ हुई,
हम्म।
मैं सफदरजंग में था, छल करके ये लोग लेकर गए, इन्होंने वादा किया कि हम लोग लेके जाएंगे और वहीं आपको जो है जहां अंतिम संस्कार होगा पीड़ित परिवार के साथ आपको रखेंगे।
हम्म। हम्म।
मुझे इन्होंने इलीगल डिटेन किया और पता नहीं किस थाने में और कहां लेके गए, मुझे जानकारी नहीं है।
हम्म।
पीड़ित परिवार को बंद करके इन्होंने जला। मैं बस सिंपल जानना चाहता हूं, अगर आप मानवता को शर्मसार करेंगे, इससे लोगों में गुस्सा बढ़ेगा या कम होगा, आक्रोश पैदा होगा या खत्म होगा?
हम्म। हम्म। जी।
एक परिवार जिसके साथ इतना बड़ा अपराध हुआ है, उनकी बच्ची को आप जला देते, उनकी बच्ची के शव को आप जो हैं जला देते हैं, पेट्रोल डला के जलाते, कचरा था वो, क्या उस, उस, उस क्या उन परिवार का कोई अधिकार नहीं है?
हम्म।
क्या वो परिवार इस देश का नागरिक नहीं है?
हम्म।
अगर आप ये कह रहे हैं कि माहौल खराब हो जाता है, कुछ भी हो जाता, पहली बात तो ये है कि अब, अब माहौल तो अब भी संभला हुआ है, आपके पास वो फोर्स नहीं।
हम्म।
जब आप, आप, जब आप लोगों को जाने से रोकने के लिए यहाँ नोएडा बॉर्डर पे इतनी फोर्स लगा सकते हैं, क्या यूपी के पास फोर्स नहीं है?
जी।
क्या यूपी के पास जो है इनवे मतलब एजेंसियां नहीं है कि जो उनको इनपुट दें?
तो तो आपका कहना है Chandrashekar Azad, आपका कहना है, अच्छा नहीं नहीं, आपका कहना है कि जी।
आप अपनी तरफ से अपराध कर रहे हैं। देखिए, आईपीसी 201 अपराध के साक्ष्य मिटाना भी एक तरह का अपराध है, उस पर आईसी, आईपीसी 201 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए थी।
तो जो आप कह रहे हैं जो प्रोटेस्ट हुए हैं, एक सेकेंड, आप कह रहे हैं Chandrashekhar Azad जो प्रोटेस्ट हुए हैं वो स्पॉन्टेनियस हैं, वो जिस तरह से ये कहा जा रहा है कि प्री प्लान्ड थे।
क्यों मिटाया गया? और मैं आपको बताता क्यों मिटाया गया। जी। जी।
जी।
स्पॉन्टेनियस हैं।
ये सरकार का झूठ है। सरकार को पहले से पता था कि घटना होगी और घटना के बाद आपकी संवेदनहीनता इतनी होगी कि आप पीड़ित परिवार की उस उस पीड़िता को हायर सेंटर नहीं रेफर करेंगे, आप उससे किसी को मिलने नहीं देंगे।
ठीक है।
उसके साथ जो मतलब सरकार ये कह रही है कि जो rape हुआ, जो हत्या हुई, वो प्री प्लान था।
हम्म।
आपने ये होने क्यों दिया? और अगर हुआ तो उस पर ठोस कार्रवाई क्यों नहीं की आपने? ये सब एक तरह का झूठ है जो अब इस मुद्दे को डाइवर्ट करने के लिए फैलाया जा रहा है।
ओके।
मैं मैं जानना चाहता हूं, पुलिस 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 धमकी क्यों दे रही है?
अब आप अब आप
डीएम ने धमकी दी, पुलिस फोन छीन लेती है, मीडिया को क्यों नहीं घुसने दिया गया? मैं आपसे जो कह रहा हूं, एक मिनट आप मुझे सुन लीजिए भाई।
तो अब आप नहीं नहीं मेरा मुझे ये बताइए, नहीं वो वो धमकी वाला सब हमने देखा है, चलाया भी है।
देखिए जी
मुझे बस आपसे लास्ट में ये पूछना है कि अब आपकी क्या स्ट्रैटेजी रहेगी, क्योंकि इतने सारे केसेस हो गए हैं, सेडिशन के एफआईआरस भी इन्होंने दर्ज कर दिए हैं और वहां अब किसी को आसानी से जाने की इजाजत नहीं है, तो अब आप क्या करेंगे?
जी मैं मैं ये चाहूंगा कि आप मुझे दो मिनट दें मेरी बात को रखने के लिए, और मुझे उम्मीद है कि आप मुझे बोलने देंगे।
हम्म।
देखिए, पहली बात तो मैं एक सवाल बता रहा हूं आपको, जरूरी है जानना कि वो जो डेड बॉडी जलाई गई, जो पीड़ित परिवार को नहीं दिखाई गई, वो किसकी थी?
हम्म।
मेरा एक और सवाल यह है कि जिस तरह से पीड़िता पीड़िता से अलीगढ़ में नहीं मिलने दिया गया हॉस्पिटल में, और फिर दबाव में सफदरजंग लाया गया, तो फिर जब हमारी ये मांग थी कि अगर पोस्टमार्टम नहीं हुआ तो उसको एक पैनल बना के, एक बोर्ड बना के कराया जाए जिसमें सब चीजें क्लियर हों, वो एम्स के डॉक्टर्स द्वारा कराया गया, फिर इस मांग को निगलेक्ट क्यों किया गया?
हम्म। हम्म।
क्या मेरा एक शक है, और मैंने बात को पहले भी कहा था, क्या पीड़िता की, की डेथ जो है वो अलीगढ़ ही हो चुकी थी या उस डेड बॉडी को यहां लाया गया? ये जब न्यायिक जांच होंगी तो सारी चीजें आएंगी। अब बात है मुकदमों की, सेडिशन का मुकदमा, सब चीजों के, और अभी खोला नहीं है किसके ऊपर है।
अच्छा,
ये एक तरह का डर और दबाव बनाया जा रहा है कि जिस तरह से मीडिया ने लोकतंत्र के चौथे स्तंभ होने की पूर्ण भूमिका अदा की, सच्चाई की रिपोर्टिंग की, उससे सरकार ने दबाव बनाने के लिए पहले तीन दिन सरकार ने बैठ के प्लान किया कि क्या करें।
ठीक है जी जी।
तो फिर इनको याद आया कि हम पे कार्ड क्या है, कार्ड यही है, अरे यहां तो दंगा करवाने की साजिश हो रही है, एक वेबसाइट आती है फर्जी, फिर कुछ लोग पकड़ ले जाते हैं, फिर ये बात की जाती है।
हम्म हम्म
हम सब लोग वहां गए क्यों, विपक्ष वहां क्यों गया?
ठीक है।
विपक्ष इसलिए गया कि वहां जो है अन्याय हो रहा था, वहां न्याय नहीं हो रहा था।
तो आप कह रहे हैं कि हम्म
जब सिस्टम को, अगर सिस्टम न्याय दे रहा होता तो फिर हम लोग वहां क्यों जाते?
तो आप ठीक है, आप कह रहे हैं कि ये सारे चार्जेस गलत हैं। Thank you very much indeed Chandrashekhar Azad for joining us.